नमस्ते guys, Ashish here for NamasteTech और इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप कैसे Mi A two के इंफ्रारेड सेंसर को यूज़ करते हुए अपने टीवी, एसी, जो भी एक इंफ्रारेड सेंसर से कंट्रोल होता है, जिसके पास भी एक रिमोट है, उसको कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि एक Mi remote का ऐप ऑलरेडी आता है Mi A two में। अगर आपको ये ना मिले तो आप ऐप ड्रॉअर में जाके इसे ऑलवेज सर्च कर सकते हैं और आपको मिल जाएगा। हम इसको यहाँ पे टॉप में ला चुके हैं। अब मैं आपको ये दिखा दूं कि Mi A two में इंफ्रारेड सेंसर है कहाँ। ये जो ब्लैक रंग का डॉट दिख रहा है आपको, ये इसका इंफ्रारेड सेंसर है, जो कि नॉर्मल टीवी के रिमोट या एसी के रिमोट में मिलता है। ये एग्जैक्टली वैसा ही है। तो अब हम एम आई का रिमोट वाला ऐप जो है उसे लॉन्च करेंगे और ये आपको इंटरफेस दिखाएगा, जिसमें कि ज़्यादा कुछ नहीं, ये दिखाता है कि क्या क्या कंट्रोल कर सकते हैं आप। इसका यूज़र अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपके पास एम आई का अकाउंट है तो आप एम आई का अकाउंट क्रिएट कर लीजिए। इससे ये होगा कि आपके सारे रिमोट बैकअप में चले जाएंगे। तो इसके अलावा आपको यहाँ पे मिलता है ऐड रिमोट का ऑप्शन, जिसको कि हम यूज़ करेंगे रिमोट ऐड करने के लिए। तो हम ऐड रिमोट पे क्लिक करते हैं और एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जब भी आप ये पहली बार सेटअप कर रहे हो, जब भी आप कोई भी रिमोट को ऐड कर रहे हो, तो उस समय इंटरनेट एक्सेस ज़रूरी है। बाय डिफ़ॉल्ट ये अपने एम आई टीवी या एम आई बॉक्स को ऑलरेडी ऐड कर चुका है, बट बाकी सब इंटरनेट से चलता है। तो मेरे पास एक एल जी का टीवी है जिसको कि मैं इससे कंट्रोल करूँगा। तो मैं टीवी पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे आपको सारे लिस्टिंग मिल जाएंगे। इनकेस आपको नहीं मिलता है तो आप यहाँ टैप करके सर्च कर सकते हैं। तो मेरे पास क्योंकि एल जी का टीवी है तो मैं सिर्फ एल जी पे करता हूँ। अब ये क्या करेगा कि ये सारे जो रिमोट के कंट्रोल्स है या जो इनके शॉर्ट कोड्स जिसको बोलते हैं, उनको ये ऐड कर लेगा। तो ये कह रहा है यहाँ पे कि पॉइंट करिए अपने टीवी की तरफ और इस बटन को दबाइए और देखिए क्या होता है। तो आप जब भी दबाएंगे तो ये पूछेगा आपसे कि क्या टीवी ऑन हुआ है। अगर नहीं ऑन हो रहा है तो फिर से टीवी की तरफ पॉइंट करें और इसे दबाएं। और मेरा टीवी ऑन हो गया है तो मैं इसके लिए यहाँ पे येस दबाऊंगा और इसने ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लिया। तो आप इसका लोकेशन सेट कर सकते हैं, लिविंग रूम, स्टडी, जो भी है। मैं इसे लिविंग रूम में दे देता हूँ, या ये टीवी मेरा ऑफिस में है तो मैं इसे ऑफिस में दे दूँगा। और इसका एक शॉर्टकट आप ऐड कर सकते हैं, तो आप शॉर्टकट पर टॉगल कर लीजिए और इसे ऑफिस का सिलेक्शन दे दीजिए। एक चीज़ जो खास बात है वो रिमोट के साथ वो है कि कभी भी आप सेटअप करते हैं तो लोकेशन ले लेता है। इससे ये फ़ायदा होता है कि अगर आप मान लीजिए यही रिमोट अपने घर के टीवी के साथ कॉन्फ़िगर करते हैं, जब आप घर पे जाते हैं तो वो रिमोट सबसे ऊपर आ जाता है। अब इसको मैं पेयर क्लिक कर लेता हूँ। अब ये ऑप्शन यहाँ पे दे रहा है मुझे कि ऐड टू होम स्क्रीन। तो अगर मैं इसको टैप करूँगा तो मुझे ये होम स्क्रीन पे ऐड करने दे देगा। इससे ये होगा कि जब भी मैं इसको टैप करूँगा तो ये सीधा मुझे यहाँ पे ले आएगा, मुझे ऐप के थ्रू जाने की ज़रूरत नहीं है। आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको पावर ऑन ऑफ का ऑप्शन है, इनपुट सोर्स का ऑप्शन है, मेन्यू खोलने का ऑप्शन है, बैक जाने का ऑप्शन है, volume plus minus, channel plus minus, volume mute और एक मेन्यू भी है जो कि आपको क्विक ऑप्शन देता है, जैसे कि एग्जिट है या लास्ट है, इस तरह के ऑप्शन देता है। इसके अलावा अगर आपको नेविगेशन बटन नहीं चाहिए तो यहाँ एक टॉप में आपको मिलता है, इसको आप प्रेस करिए तो अब ये स्वाइप के मोड में आ जाएगा। इसके मेन्यू पे जाइए और आपको काफ़ी कुछ ऑप्शन मिलेगा, जैसे कि vibrate and touch, show controls on lock screen, तो आप लॉक स्क्रीन से ही कंट्रोल कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, पिन टू स्टार्ट, शेयर कर सकते हैं अपने फैमिली के साथ, पेयर अगेन, इन केस अगर आपको प्रॉब्लम हो रही है तो आप पेयर अगेन कर सकते हैं। और अगर आपके कुछ बटन्स काम नहीं कर रहे हैं तो आप फिक्स बटन के ऑप्शन में जा सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको एक एक को एडिट करना पड़ेगा। तो आप एडिट मोड में जाइए और अपने रिमोट को टीवी के रिमोट के साथ सेटअप करिए तो वो उसको लर्न कर लेगा। तो दोस्तों ये था कि आप अपने रिमोट को कैसे ऐड कर सकते हैं। अगर आप होम स्क्रीन पे जाते हैं तो आप देख सकते हैं आपका सारा रिमोट यहाँ मेंशन्ड है। आप अपने एम आई के अकाउंट में भी साइन इन कर लीजिए तो उससे आपका रिमोट सारा बैकअप हो जाएगा। तो दोस्तों ये था एम आई टीवी रिमोट को कैसे सेटअप कर सकते हैं आप Mi A to में और अपने टीवी, वॉशिंग मशीन और एसी को कंट्रोल कर सकते हैं आप अपने फ़ोन से। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल पे और भी ऐसे वीडियो के लिए। देखने के लिए धन्यवाद।